यूपी में मिली करारी हार ने बीजेपी को जगजोर दिया है। इस पार्टी के साथ सरकार में भी सुनाई पड़ रही है। 2014 में 71 और 2019 में 62 सीटें जीतने वाली बीजेपी 2024 में महस 30 सीटों पर सिमट गई। वहीं अखिलेश यादव की सपा ने अकेले अपने दम पर 37 और सपा कॉंग्रेस के इंडिया गड़ बंदन ने 43 सीटों पर जीत दर्ज की है। इस चुनाई में सपा ने रामनगरी अयुद्या की फैजबाद सीट भी बीजेपी से चिल ली है। इतना ही नहीं काशी में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की जीत का अंतर भी 70 फीजदी तक कम हो गया। अमेठी में बीजेपी की बड़ बोली मंत्री स्मृती इरानी की बुरी हार हुई है। अगर बात यूपी में बीजेपी की हार की करें तो चुनाओ में जनता दुवारा दिये गए सदमे से बीजेपी और उसके समर्थक अभी तक उभर भी नहीं पाए है। अगर बोली ची के मदे नजर अब कुछ निर्णों में योगी सरकार सुधार करती हुई दिखाई दे रही है। जिसमें अयोध्या को लेकर किये गए सरकार के कई एहम फैसले हैं, जिनको बीजेपी और योगी सरकार के पश्यताप के तौर पर भी देखा जा रहा है। यूपी की योगी आधितनात सरकार के बदले फैसलों में अयोध्या के किसानों के विरोध का मामला भी शामिल है जिस पर अब योगी सरकार गंभीरता दिखाती नजर आ रही है अयोध्या में बनने वाली एरो सिटी के लिए जमीन अधिगर्ण के प्रिस्ताओं पर विकास प्राधिकर्ण ने बोड बैठक में रोक लगाई है ये आवासिय कॉल्णी 150 एकड जमीन पर बननी थी रोक लगने की वजह बीकापुर के दरजनों गाउं के किसानों का विरोध ह जो अपनी जमीन का अधिगर्ण नहीं होने देना चाहते हैं वहीं छे माह पहले राम लिला की प्राध प्रतिष्ठा के समय अयुध्या में बंद की गई स्थानी दुकानों की एंट्री को भी प्रशासन ने अब खोल दिया है इससे यहां की जनता को बड़ी राहत मिलेगी इतना ही नहीं अयुध्या शहर में बनने वाले 6 कलोंवीटर लंबे फ्लाइ ओवर के प्रस्ताव को आवास विकास ने बोड बैठक में कैंसल कर दिया आवास विकास ने अब फ्लाइ ओवर के बजाए तीन अंडरपास बनाने के निन्ठे लिया है इसके अलावा अयुध्य के विस्थापेत दुकानदारों को भी रहत प्रदान करने का प्रयाष सरकार की ओर से किया गए है अयुध्या के सौंधीकरण के लिए धुकानदारों को अब rigorous प्रत्चत की छूट देकर बिना ब्याज दुकानों का आवंटन किया गया है सरकार की पहल पर अयोध्या विकाज प्राधिकण ने अस्सी दुकांदारों को चाबी भी सौब दी है शायद समिक्षा बैठा के बाद बीजेपी का मानना है कि सरकार के ऐसे निणों के चलते ही चनाओं में पार्टी को अयोध्या में हार मिली है और स 6 वोटों के अंतर से सपा प्रत्याशी को हराकर चुनाव जीते थे लेकिन इस बार सपा के ही अवदेश प्रसाद पासी से 55,000 वोटों से हार गए फैजाबाद वो सीट है जहां पर बने रामलला मंदर का पूरा श्रेय बीजेपी ने चुनाव के दोरान पूरे देश में ल रहा है खाला कि इस हार का बदला लेने के लिए अब बीजेपी अयुध्या जिले की मिलकिपूर सुरक्षित सीट पर जीत का खुआप देख रही है ये सीट अवदेश प्रसाद पासी के सांसद बनने के बाद इस्तीफा देने से खाली हुई है जिस पर अगले दो से तीन म बदला विधान सभा उप्चुनाव में सपा से लेना चाहती है हाला कि ये समय तै करेगा कि इस चुनाव का उंट भी किस करवट बैठेगा बीरो रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी